हेलो वर्गोज, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सेकेंड नवंबर से लेकर एट्थ नवंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले वर्गोज, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। तो चलिए जी वर्गोज, देखते हैं कि ये वीक आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। तो हमारे पास प्रोफेशनल लाइफ के लिए कार्ड है seven of wands, personal life, love life, relationship के लिए हमारे पास कार्ड है विजडम, एंड इन जनरल के लिए हमारे पास कार्ड है let go of control issues. तो वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि ये वीक कैसा रहेगा। तो यहाँ पे देखिए तीनों ही कार्ड्स डिफरेंट डिफरेंट आपकी लाइफ के एरियाज़ के हैं, लेकिन ये तीनों ही बहुत अच्छी तरीके से कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं। अगर मैं कॉम्बिनेशन में इन जनरल एनर्जीज देखूं तो कहीं मुझे दिख रहा है कि कुछ भी काम आप इस वीक कर रहे हैं, आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिल रही है। और यहाँ पे विजडम का कार्ड मुझे कहता है कि बहुत ही समझदारी से आपने काम लेना है, इम्पल्सिव नहीं होना, जल्दबाजी नहीं करनी। और यहाँ पे देखिए let go of control issues का कार्ड मुझे कहता है कोई भी सिचुएशन हो आप उसको कंट्रोल ना करने की कोशिश करें। सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मुझे कहता है कि आप अपना बेस्ट दें, अपनी तरफ से बहुत अच्छा करें, जितना आप कर सकते हैं आप उतना करें, लेकिन कंट्रोल किसी भी चीज़ को या किसी भी इंसान को ना करने की कोशिश करें। I know हम सब लोग जानबूझ के नहीं करते हैं, बट अननोइंगली कभी-कभी ऐसा हो जाता है जब हम ज़्यादा अटैच होते हैं किसी सिचुएशन से, किसी इंसान से, तो हम let go नहीं कर पाते हैं उन चीज़ों को, कहीं हम कंट्रोल करने लग जाते हैं। तो इस चीज़ को आप ज़रूर चेक करें। और यहाँ पे प्रोफेशनल लाइफ के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मुझे कह रहा है कि थोड़ा सा आपको ऑपोजिशन मिल सकता है। जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके कोवर्कर्स हो सकते हैं, जो लोग आपको हेल्प करते हैं, आपके कुलीग हो सकते हैं, जहाँ पे जिस तरीके का सपोर्ट आप चाह रहे हैं आपको नहीं मिल रहा है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा कि एनर्जीज आपके अगेंस्ट जा रही हैं, आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ सकता है। और यहाँ पे देखिए जितना ज़्यादा आप अपनी will power से काम लेते हैं, जितना ज़्यादा आप डिटर्मिनेशन रखते हैं, उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। और अगर ऐसा आप करते हैं तो डेफिनेटली सेवन ऑफ वॉन्ड्स हमें कहता है कि आपको सक्सेस मिलेगा, आपको विक्ट्री मिलेगी। और यहाँ पे पर्सनल लाइफ के लिए विजडम का कार्ड मुझे कहता है कि इस week personal life, love life, relationship में कोई भी बड़ा डिसीजन खुद से ना लें। कोई एक्सपीरियंशियल इंसान है या कोई भी इंसान जिनको आप बहुत ट्रस्ट करते हैं, जिन पे आपको बहुत फेथ है, उनसे आप सलाह मशवरा लेकर ही करें। नहीं तो आप प्रोफेशनल एडवाइस ले सकते हैं, किसी से काउंसलिंग ले सकते हैं, किसी से एडवाइस ले सकते हैं।
और इन जनरल के लिए अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हो तो यहाँ पे एक फिगर है, उनके पास बुक्स हैं। तो लिटरली कुछ लोगों के लिए हो सकता है कोई ऑनलाइन वर्कशॉप ज्वाइन कर रहे हैं या कोई नई चीज़ सीख रहे हैं, कोई नॉलेज गेन कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अपनी नॉलेज शेयर कर रहे हैं। और देखिए इन जनरल के लिए यहाँ पे विजडम का कार्ड हमें कहता है कि हो सकता है सिचुएशंस जैसा आप चाह रहे हैं वैसी नहीं हैं, आपसे कोई गलती हुई है, लोगों से कोई गलती हुई है, तो उसमें आपके लिए क्या लर्निंग है, आप वो लें और आगे बढ़ें। तो इस वीक अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ही समझदारी से आपने काम लेना है। और यहाँ पे मैंने आपको बता दिया let go of control issues, चाहे वो आपकी प्रोफेशनल लाइफ हो चाहे पर्सनल लाइफ हो, किसी भी चीज़ को ध्यान रखें कि कंट्रोल आप ना करें इस week. Going with the flow वाली एनर्जीज में रहें, अपना बेस्ट दें। और यहाँ पे देखते हैं आप लोगों के लिए लकी कलर क्या है। तो उसके लिए हमारे पास कार्ड है एक्वेरियस राशि का, और एक्वेरियस सैटर्न की राशि होती है और इस हिसाब से सैटरडे का दिन आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। एंड लकी कलर आप लोगों के लिए है इंडिगो।